कि सरकार को इस बात के धन्यवाद देते हैं कि उन्हों ने जो हम लोगों का सुझाव था कि रेल गाड़ी के माध्यन से ही हमारे जो प्रवासी बाहर असे हुए है बिहार के रहने वाले लोग कि वहां चाहे चाहिए हो या मजदूर हो या कोई परियटक हो या कोई भी हो तो ट्रेन से ही आने की सुविधा उनके लिए बहतर होगी कि विवस्था कर दी गई और पिछले दो दिनों से यह सिल्सिला प्रारम भी हो गया और एक बात और भीम बता देना चाहते हैं इसके बा हम लोग का विश्वास हमारी सरकार का विश्वास काम कर देना है अब जो कोटा से ट्रेनाना शुरू हुआ एक बात की जानकारी दें कि उसके लिए जो भी स्टूडेंट आ रहे हैं उनको कोई रेल का भड़ा नहीं देना है राज सरकार रेलिवे को पैसा दे रही है और व बाहर मदूरी हैं मदूर मदूर के मुख में काम करते हैं आने प्रकार से जो बार असे हुए वह यहां पर आएंगे और उनके आने के बाद और किस तरह से आएंगे और कौन लोग आएंगे इसके बारे में केंद्र सरकार ने जो आप जो डिश्टर मैरेंज्मेंट एक 2005 के पर अगर उनका जो गाइड लाइन जारी होता है उस गाइड लाइन में उन्होंने सपस्क तौर पर कर दिया और इसके बारे में बिस्तरिफ जानकारी हमारे अधिकारियों ने देदी किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए तो जो लोग भी आएंगे यहां उनक पूरा का पूरा क्वरिंटाइन सेंटर बनाया गया है और इंतिजाम किया गया वहां उनको 21 दिन तक रहना है और 21 दिन तक रहने के बाद जब निकलेंगे तो उस समय उनको जहां फसे हुए थे जिसराज में वहां से यहां आने में जितना भी पैसा लगा रेल का भाड़ा उनके चिक्सा का सबकुष देखने का और जहां-जहां में परिंटाइन सेंटर बनाया गया है हम लोगों ने इंतिज्व साबTIN हुए निरदेश किया है और इंतिज्व कि हुसी साथ से वहां पर लोगँं के सनान के लिए समय के लिए सब का प्रबंत किया है लिए तो भोज और मीनिमफ में हजार ने हैं और आप जानते हैं जो हमारे बिहार के लूब बहार के बाहर थे उनको ऊपने आजार रुपया देने का दिरने किया और जो भी उनका एप्भी करते हैं लोगों के हितने करते हैं और चाहते हैं कि यह कुटाब ने हम नों बताते तो यह तैक कर दिया है यह हम नों कंदर नहीं कि अपने और इसका अनुपालन भी सुनू हो गया है पुटा से जो हमारे विद्यात्री आ रहे हैं तो हम इस बाद की जानकारी देना चाहते हैं और सब लोगों से में ही आगरा करें कि जो लोग भी म लोगों को इस बात के लिए अभिनिनन करते हैं कि हमारे वासी अधिकांस की गुक्त कोई इढ़र जबर करता होगा लेकिन अधिकांस लोग सब लोग नियमों का पादम करते हैं और वही कारण की बिहार को उस तरह से परसानी नहीं जो बाहर से आने वाले किसी व्यक्ति के आए चलते कुछ लोगों को हो गया जो कि धिरे धिरे बढ़ा है लेकिन उसके कारण कम से कम लोगों पर असर पढ़ा है और इस प्रकार से हम जो यह जो करो न वाइरेस है उससे उस पर कामईाओी वेसल करें हम सब होसे पूर्यक्त करोंगा भैजित होने की जरुवत नहीं सजग रहने की जरुवत और अनुतों गत्वा आप जान रहे कि पूरे दुनिया में यह हो रहा है यह सिर्फ कोई हम लोगों के हां की बात नहीं है अनेक जगहों पर बड़े पैमाने पर देश का सबसे विक्सित देश अमेरिका पर समझादा ह तो इसलिए इसको देखते हुए जो कुछ किया जा रहा है सब लोगों से यहीं अपील है कि उसका अनुत